चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस लाल बटन को दबाएं और साथ में दबाएं इस बेल के बटन को भी नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए।
Namskaar Dosto, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल में। मेरा नाम है विक्रम, आप देख रहे हैं V K math YouTube channel. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे डिस्काउंट बट्टा क्या होता है, इस बारे में आज हम बात करेंगे। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बेसिक बताने वाला हूं इसके डिस्काउंट का कि इसका बेसिक क्या है, कैसे इसको समझा जाता है, और आगे आने वाले वीडियो में मैं कुछ अलग से एग्जांपल लेके आपको पूरा इसका समझा दूंगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर हम बात करते हैं कि डिस्काउंट जो होता क्या है। जब दोस्तों हम किसी शॉप पर कोई सामान खरीदने जाते हैं, जैसे टी शर्ट या पैंट कुछ भी हम खरीदते हैं, तो दुकानदार वहाँ हमें उसके ऊपर है जो प्रतिशत में हमें छूट दे देता है कि इसकी आपको दस परसेंट इस सामान पर इतनी छूट है, यानी कि वो जो छूट होती है उसे डिस्काउंट बोला जाता है। और उसे पैसे में हम कन्वर्ट करके कि कितने रुपये इसके बनते हैं, अगर इतना प्रतिशत हमें छूट मिलता है तो वो पैसे है जो उसकी प्रिंट रेट होती है, जो उसका अंकित मूल्य होता है, उसमें से कम कर दिया जाता है। एक बात का हमें यहाँ पर ध्यान रखना है दोस्तों कि जो डिस्काउंट है होता है वो हमेशा प्रिंट रेट यानी कि अंकित मूल्य पे निकाला जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर कुछ छूटें हैं जो हमें अलग अलग प्रकार से डिस्काउंट मिलता है। जैसे हम कोई वस्तु खरीदते हैं तो उस पर पहले हमें बीस परसेंट का डिस्काउंट, बाद में बोला जाता है कि इस पर तीस परसेंट का भी डिस्काउंट और है, तो इसका मतलब यह नहीं है कि हमें पचास परसेंट का डिस्काउंट मिलता है। तो वो होता है उसे अगर एक साथ हम ज्ञात करते हैं तो उसे बोलते हैं समतुल्य बटा, इक्विवेलेंट डिस्काउंट, ठीक है। तो आज मैं आपको ये दोनों चीज़ें बताने वाला हूँ, इन दोनों में अंतर बताने वाला हूँ करके कि कैसे होता है। तो चलिए एक एग्जाम्पल हम लेते हैं और उसको सोल्व करके देखते हैं कि जो डिस्काउंट है वो कैसे ज्ञात किया जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन है जो कुछ इस प्रकार से है। एक वस्तु का अंकित मूल्य छह सौ रुपये है, यदि उस वस्तु पर दस प्रतिशत की छूट दी जाए तो अब वस्तु का मूल्य क्या होगा। यहाँ पर दोस्तों ऐसे क्वेश्चन करने के लिए हमें पिछला जो मैंने वीडियो बनाए थे उनमें मैंने प्रतिशत के बारे में, परसेंटेज के बारे में बताया था। तो ये थोड़ा जो ये डिस्काउंट का ये जो चैप्टर है कुछ उससे मिलता जुलता है, उसी के हिसाब से हमें करना है। यहाँ पर दोस्तों हमें क्वेश्चन में दिया गया है कि वस्तु का अंकित मूल्य है जो छः सौ रुपये, यानी कि जो प्रिंट रेट है उस पर छः सौ रुपये। अब उस पर हमें क्या दिया जाता है, वहाँ हमें दस प्रतिशत की छूट मिल जाती है। तो यहाँ पर दोस्तों ऐसे क्वेश्चन, ये सिंपल सा एक एग्जांपल मैंने लिया है समझाने के लिए कि छूट है जो कैसे ज्ञात करते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों हम उसका लास्ट प्राइस है जो ज्ञात करने वाले हैं कि दस परसेंट छूट मिलने के बाद में वो वस्तु कितने रुपए की होगी, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों हमें क्या करना है, जो छः सौ है उसका दस परसेंट हमें निकाल देना है। तो छः सौ का हम दस प्रतिशत निकालते हैं। तो प्रतिशत का मैंने टॉपिक जब बताया था उसमें मैंने बताया था कि कैसे निकालते हैं। छः सौ गुणा हम दस के बटे में सौ लिख देते हैं। अब यहाँ से दो जीरो से हम दो जीरो काट देंगे और यहाँ पर दस का हम छः से गुणा करेंगे, ये साठ आ जाएंगे। तो ये दोस्तों जो साठ रुपये आए हैं ये आई है हमारी छूट, ठीक है। अब यहाँ पर हमें इसका प्राइस ज्ञात करना है कि लास्ट प्राइस क्या था, कितने की वस्तु होगी ये। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो अंकित मूल्य दिया हुआ है छः सौ रुपये, उसमें से हमें क्या करना है, ये जो साठ रुपये आए हैं ये निकाल देने हैं। तो यहाँ पर हमारे आ जाएंगे पाँच सौ चालीस रुपये। तो इस प्रकार से दोस्तों ये जो क्वेश्चन है, अगर छूट आपको दे दी जाती है और अंतिम प्राइस आपको पूछी जाती है नॉर्मल से, तो ऐसे करना है। अब दोस्तों अगर हमें छूट पूछी जाती है, जैसे आपको पहले से ही बता दिया जाता है कि इतने की वस्तु थी इतने में बेचा गया, तो बताइए उस पर कितने प्रतिशत की छूट मिली। तो वैसे क्वेश्चन कैसे कर लिए, एक, एक एग्जाम्पल हम लेते हैं और उसको सोल्व करके देखते हैं। तो अगला एग्जाम्पल है जो दोस्तों कुछ इस प्रकार से है। एक दुकानदार ने एक वस्तु पाँच सौ रुपये के स्थान पर चार सौ चालीस रुपये में बेच दी, तो बताओ दुकानदार ने उस वस्तु पर कितने प्रतिशत छूट की। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों ऐसे क्वेश्चन करने के लिए हमें पता है कि वस्तु का अंकित मूल्य हमें दे दिया गया है और वस्तु को कितने में बेचा गया है ये भी हमें पता है। तो यहाँ पर दोस्तों हमें दिया गया है कि वस्तु जो थी वो कितने रुपए की थी, पाँच सौ रुपये की। ठीक है, यहाँ पर उसका अंकित मूल्य तो जो था वो था पाँच सौ रुपये। यहाँ पर दोस्तों एक बात मैं आपको बता दूं कि जो भी छूट है निकलेगी वो प्रिंट रेट यानी कि जो अंकित मूल्य है वस्तु पर लिखा हुआ मूल्य आता है उसी पर दी जाएगी। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों अब हमें क्या दिया जाता है कि उसका जो उसके स्थान पर पाँच सौ के स्थान पर वो उससे चार सौ चालीस रुपये में बेच देता है, यानी कि इस ये पाँच सौ रुपये की वस्तु थी इसे उसने चार सौ चालीस रुपये में बेच दिया। तो यहाँ पर दोस्तों अब हमें देखना है कि इसका जो छूट है वो कितना प्रतिशत होगा। लेकिन सबसे पहले दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ जो हम छूट है वो निकाल लेंगे पैसे में, क्योंकि हमें इसका अंकित मूल्य और विक्रय मूल्य पता है। विक्रय मूल्य है यहाँ पर चार सौ चालीस रुपये क्योंकि बेचने वाला मूल्य है। अब दोस्तों अगर हम अंकित मूल्य में से विक्रय मूल्य निकाल देते हैं, जैसे ये पाँच सौ इसमें से हम चार सौ चालीस निकाल देंगे तो वहाँ हमें छूट का पता चल जाएगा रुपये में, और प्रतिशत बाद में हम उससे निकाल लेंगे। तो यहाँ पाँच सौ में से अगर हम निकालते हैं चार सौ चालीस तो यहाँ बचते हैं साठ। ठीक है, तो साठ रुपये साठ रुपये की उसने छूट की। ठीक है, लेकिन हमें ज्ञात करना है प्रतिशत में, तो दोस्तों इसका सीधा सा फॉर्मूला है छूट बटा अंकित मूल्य गुणा सौ। ठीक है, तो अंकित मूल्य कितना था पाँच सौ और छूट हुई साठ रुपए की, तो साठ बटे पाँच सौ गुणा सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा और पाँच का भाग है साठ में जाएगा बारह बार, तो इसका जो प्रतिशत है वो आ जाएगा बारह प्रतिशत, यानी कि उस दुकानदार ने उस वस्तु पे बारह प्रतिशत की छूट दी। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन अगर आते हैं तो उनको इस प्रकार से आप कर सकते हो। अब दोस्तों हम एक चीज़ मैंने बताई थी कि समतुल्य बट्टा होता है, इसमें किस प्रकार से कि जब किसी वस्तु पर बार बार छूट मिलती है, जैसे कभी मिल गई दस की, उसके बाद में बोल दिया जाता है कि प्लस बीस परसेंट की छूट है, तो उनका एक साथ बट्टा यानी कि एक साथ छूट है जो कैसे ज्ञात करते हैं, एक एग्जाम्पल हम लेते हैं और उसको सोल्व करके देखते हैं। यहाँ पर दोस्तों जो अगला क्वेश्चन है वो कुछ इस प्रकार से है, चालीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत व बीस प्रतिशत का समतुल्य बट्टा क्या होगा। यहाँ पर दोस्तों मैं पहले आपको समतुल्य बट्टा के बारे में बता देता हूँ। जैसे हमें कोई वस्तु हमने खरीदी है, उस वस्तु पर हमें अलग अलग प्रकार की छूट दे दी जाती है, कभी दस परसेंट अभी जैसे ही मैंने बताया। तो अगर हम उन सभी छूट को जो भी डिस्काउंट जितना भी हमें मिलता है सबको मिला के एक ही डिस्काउंट में बदल दिया जाता है, तो उसे बोलते हैं समतुल्य बट्टा। यहाँ पर दोस्तों ऐसे क्वेश्चन करने के लिए इनका एक फॉर्मूला होता है कि अगर हमें ऐसी छूट मिलती है तीन से चार से ज़्यादा, यानी दो से तीन, तीन तक हमें छूट मिलती है, तो वहाँ हमें क्या करना है, वहाँ हमें दोस्तों जो हमें पता है कि सबसे पहले तो कि यहाँ पर जो छूट मिलेगी वो सौ में से होगी, ठीक है, टोटल सौ परसेंट में से होगी। यहाँ पर हम अगर क्या करें, सौ में से पहले वाली छूट निकाल देते हैं, सौ माइनस ए, बाद में सौ माइनस बी, अगर सीधा हमें समतुल्य बट्टा ज्ञात करना है, और उसके बाद में सौ माइनस सी, ऐसे अब जितनी भी छूटें मिलती है उसको हम निकालते जाते हैं। यहाँ पर दोस्तों बाद में हमें बट्टे में क्या करना है, नॉर्मल से मैं तरीका बता रहा हूँ। यहाँ पर अगर आपको दो छूट मिलती है तो आपको सौ लिखना है, तीन मिलती है तो गुणा में और सौ लिखना है, इससे ज़्यादा मिलती है तो और आप गुणा में सौ करोगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको व्यवस्थित करना है। बाद में आपको क्या करना है, जो भी छूट है वो ऊपर लिख देनी है। तो यहाँ सौ है और पहली छूट हमें देखो क्वेश्चन में दिया गया है, पहले चालीस प्रतिशत, दूसरा तीस प्रतिशत और बाद में हमें दिया गया है बीस प्रतिशत, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले वाली है चालीस, तो यहाँ पर ए है चालीस, बी है तीस और सी है जो है बीस, ठीक है। तो यहाँ पर सौ में से हम पहले चालीस निकाल देंगे तो यहाँ साठ आएंगे, और यहाँ पर दोस्तों कोई चिन्ह नहीं है, ब्रैकेट दिया हुआ है, तो यह है गुणा में, तो साठ गुणा और बी हो गया तीस, तो ये सौ में से तीस निकलेंगे सत्तर बच जाएंगे, और इसमें से बीस निकलेंगे तो यहाँ पर बच जाएंगे हमारे अस्सी, बटे में सौ गुणा सौ है ही। अब दोस्तों आपको क्या करना है, सीधा सा इसको आपको सोल्व करने लेना है। तो इसको सोल्व कैसे करेंगे, यहाँ से आप जीरो से भी इसको हटा सकते हो, जितने जीरो आप निकाल सकते हो उतने निकाल दो। अब बटे में दस है, ऊपर है आठ गुणा सात गुणा छः, ठीक है। तो इनको हम गुणा करते हैं तो ये आते हैं थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स, ठीक है, तीन सौ छत्तीस, और बटे में दस है तो उसका भाग लगेगा तो ये आ जाएंगे सौ माइनस तैंतीस पॉइंट छः। तो अब हम इसको इसमें से निकाल देते हैं तो यहाँ पर हमारे आ जाते हैं सिक्सटी सिक्स पॉइंट फोर, तो ये हो जाएंगे छियासठ पॉइंट चार प्रतिशत। तो इस प्रकार से दोस्तों जो समतुल्य बट्टा है वो ज्ञात किया जाता है। आपको ये फॉर्मूला है जो पता रखना है यहाँ पर कि अगर दो छूट दी जाती है तो बटे में सौ लिखना है, और आगे अगर दिया जाता है छूट और ज़्यादा तो वहाँ हमें गुणा में सौ करते जाना है। ये इसका फॉर्मूला है सिंपल सा। अब दोस्तों एक मैं क्वेश्चन और लेता हूँ, उसमें मैं आपको अगर दो प्रकार की छूट आपको मिलती है और अंकित मूल्य आपको दिया जाता है, यहाँ पर बात होगी तभी जब अंकित मूल्य हमें नहीं दिया जाता है तब हमें ऐसे समतुल्य बट्टा निकाल सकते हैं। लेकिन अगर किसी वस्तु का अंकित मूल्य देके आपको छूट दे दी जाती है एक से अधिक, तो क्वेश्चन है जो किस प्रकार से होगा हम करके देखते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो अगला क्वेश्चन है वो कुछ इस प्रकार से है, चार हज़ार रुपये के एक रेडियो के मूल्य में पंद्रह प्रतिशत की कटौती फिर दस प्रतिशत की कटौती की गई, तो बताओ अब उसका मूल्य क्या होगा। यहाँ पर दोस्तों हमें सीधा सा दिया गया है, अंकित मूल्य पहले ही दे दिया गया है, बाद में जो उसका मूल्य है उस पर पंद्रह प्रतिशत की कटौती की जाती है, फिर दस प्रतिशत की कटौती की जाती है, ठीक है। तो अब हमें पूछा गया है उसका मूल्य क्या होगा, यानी कि यहाँ पर दोस्तों हमें अंतिम मूल्य पूछा गया, लास्ट प्राइस क्या होगी। अब यहाँ पर दोस्तों पहले हम निकालते हैं इसका अंतिम मूल्य, तो वहाँ हमें एक फॉर्मूला चाहिए और वो फॉर्मूला इजी सा है, मैं आपको बता देता हूँ कि किस प्रकार से आपको करना है। अभी हम देखते हैं उस फॉर्मूला को।
तो यहाँ पर दोस्तों फॉर्मूला है जो कुछ इस प्रकार से, अगर आपको अंतिम मूल्य ज्ञात करना है तो वहाँ हमें क्या करना होगा, प्रारंभिक मूल्य गुणा में हमें लिखना है दोस्तों bracket one plus minus R one बट्टे सौ ब्रैकेट बंद ब्रैकेट में one plus minus R two बट्टे सौ। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो आर वन है are to क्या है, ये आर वन है जो प्रारंभिक छूट है, जैसे मैंने पिछले एग्जाम्पल में बताया था ए बी सी के बारे में। तो आर वन है प्रारंभिक जो पहली छूट होती है वो है, are to है जो दूसरी छूट है। इस प्रकार से अगर आपको और भी छूट मिलती है तो यहाँ पर आप one plus minus R three बट्टे सौ लिख सकते हो आगे। तो इस प्रकार से ये जो फॉर्मूला है ये बनता है। यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना है, छूट हमें यहाँ मिलती है, ये प्लस माइनस मैंने यहाँ क्यों लिखा है, प्लस है जोड़ने के लिए, माइनस है घटाने के लिए, ठीक है। तो हाँ, यहाँ हमें छूट मिलेगी तो वो है जो कम ही होने वाला है, इसलिए यहाँ हमें माइनस ही रखना है। तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए अगर इस फॉर्मूला से हम करते हैं तो कैसे करेंगे। यहाँ पर दोस्तों हमें मिलता है चार हज़ार रुपये है जो इसका प्रारंभिक मूल्य है, ठीक है, या अंकित मूल्य हम कह सकते हैं, ठीक है। यहाँ हमें ज्ञात करना अंतिम मूल्य यानी कि लास्ट प्राइस उसकी क्या होगी। तो चार हज़ार रुपये प्रारंभिक मूल्य था। अब यहाँ पर दोस्तों इसको सोल्व करके देखते हैं। यहाँ पर हमें है, मिला है वन प्लस माइनस, तो यहाँ पर छूट है तो माइनस हम लिखेंगे। आर वन है जो यहाँ पर दोस्तों ये प्लस माइनस कब काम आते हैं, जब उसको बोला जाएगा कि उसको इतना बढ़ा के बता दिया जाता है तो वो उसमें जुड़ जाता है, लाभ होता है तब ये जुड़ जाता है, ठीक है। यहाँ पर छूट की बात है तो कितनी है, पहली छूट हमें मिलती है पंद्रह प्रतिशत, ठीक है, बटे में सौ। पूरा मैं करके बता रहा हूँ, आप सीधा सा कर सकते हो, वो भी मैं अभी बताऊंगा कैसे। यहाँ ये दोस्तों ब्रैकेट है जो गुणा में है और यहाँ हमें दिया गया है वन माइनस दूसरी छूट है जो है दस परसेंट, ठीक है, तो दस बटे सौ। इस प्रकार से हमें इसको बैठाना है। अब इसको कैसे लिखेंगे, चार हज़ार गुणा में। अब दोस्तों यहाँ पर इसको सीधा सा करने के लिए यह है कि सौ का गुणा इससे करो, तो सौ का गुणा हमने इससे किया सौ बार, ठीक है, सौ हुआ और सौ में से पंद्रह हमने निकाल दिए तो ये हो गए एट्टी फाइव, एट्टी फाइव बटे सौ। इसी प्रकार से इसको कर लिया तो यहाँ पर सौ है और सौ में से दस निकल जाएंगे तो यहाँ आ जाएंगे नाइन्टी बटे सौ। इस प्रकार से आपको ये करना है। अब दोस्तों यहाँ से आप हैं जो इसको काट पीट के, यानी काटना चाहो तो ठीक है, नहीं सीधा गुणा करके आप सौ गुणा सौ का भाग लगा सकते हो। हम काट देते हैं एक जीरो से एक जीरो। अब यहाँ पर दोस्तों दो जीरो ये है, दो जीरो इससे कैंसिल हो जाएगी, एक ये वाली ये इससे। अब यहाँ दोस्तों ऊपर बचा है एटी फाइव गुणा नाइन और यहाँ पर बचा है फोर, ठीक है। इसको हम अगर आपस में गुणा करते हैं तो ये आते हैं थ्री थाउजेंड सिक्सटी रुपीज़, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने अंतिम प्राइस है जो निकाल लिया है कि उसका कितना अंतिम प्राइस है जो निकल के आता है। अब अगर आप इसको सीधा सा करना चाहते हो तो ये स्टेप आपको लिखने की आवश्यकता नहीं है, आप सीधा ये लिख सकते हो। किस प्रकार से, यहाँ पर जितनी भी आपको छूट मिलती है उसको सौ में से निकाल देना है, ऊपर लिख देना है, बटे में सौ लिख देना है। जैसे मान लीजिए यहाँ हमें बीस मिलता तो हम सौ में से बीस निकाल के अस्सी यहाँ लिख के यहाँ पर सौ लिख देते बटे में। तो ये स्टेप लिखने की आपको ज़रूरत नहीं है, मैंने इसे समझाने के लिए लिखा है। तो दोस्तों ये थे कुछ बेसिक से इसके क्वेश्चन। आगे आने वाले वीडियो में मैं कुछ अलग प्रकार के क्वेश्चन बताऊँगा जिनमें जैसे मान लीजिए अंकित मूल्य से बढ़ाकर आपको छूट दी जाती है या उसको पहले से ही अंकित मूल्य बढ़ा दिया जाता है, यानी कि बाद में छूट कर दी जाती है। तो वैसे क्वेश्चन कैसे सोल्व होंगे आगे के वीडियो में हम जानेंगे। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल के साथ जुड़ने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएँ। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।